नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बीए परीक्षा में फास्ट कैसे लिखा जाए। दोस्तों बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हमें ऐसा कोई तरीका बताइए जिसका इस्तेमाल करके हम परीक्षा के अंदर फास्ट लिख पाएँ। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको सात ऐसे तरीके बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप परीक्षा के अंदर फास्ट लिख पाएंगे। तो दोस्तों आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों पहला पॉइंट ये है कि जब ये मार्केट के अंदर पेन खरीदने जा रहे हैं तो एक ऐसा पेन खरीदिए जो ना तो ज़्यादा मोटा हो और ना ज़्यादा पतला हो, क्योंकि अगर आप ज़्यादा मोटा पेन खरीद लेंगे और उससे लिखेंगे तो उससे आपकी राइटिंग भी अच्छी नहीं होगी और आपका हाथ भी बहुत जल्द दर्द करने लगेगा। और दूसरी बात, अगर आप ज़्यादा पतला पेन खरीद लेंगे तो उससे भी आपकी राइटिंग अच्छी नहीं होगी और आपको लिखने में भी दिक्कत होगा। तो इसीलिए दोनों कंडीशन में आपको ध्यान देना है, आपको एक अच्छा पेन खरीद के लाना है जिससे आपकी राइटिंग अच्छी हो और लिखने में भी आपको कोई दिक्कत ना हो। दूसरी बात, जब भी आपको नया पेन खरीद के लाते हैं तो उस नए पेन से आपको डायरेक्ट पेपर में नहीं लिखना है। आपको क्या करना है कि जो भी नया पेन आप खरीद के ला रहे हैं उस पेन से सबसे पहले घर पर आपको दो से तीन पेज लिख लेना है। दो से तीन पेज लिखने के बाद उस पेन को पेपर के अंदर लेके जाना है। आपको डायरेक्ट नए पेन से पेपर के अंदर नहीं लिखना है। उसके बाद दूसरा पॉइंट है दोस्तों, लिखने का प्रैक्टिस कीजिए। दोस्तों देखिए, जब तक आप लिखने का प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक ना तो आपकी राइटिंग अच्छी होगी और ना ही आपके लिखने में स्पीड आएगा। तो इसीलिए जितना समय आपके पास है, जितना आपको समय मिल रहा है, उतने समय में आप लिखने का प्रैक्टिस कीजिए। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप लिखेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, पेन का कैप ना लगे। दोस्तों देखिए, परीक्षा के अंदर आप जिस पेन से लिखते हैं उस पेन का जो कैप होता है उस कैप को आपको साइड रख देना है, क्योंकि अगर आप उस कैप को लगा के लिखेंगे तो कहीं ना कहीं उस कैप का वजन आपके हाथों पर पड़ेगा और आपका हाथ बहुत जल्द दर्द करने लगेगा। क्योंकि दोस्तों देखिए, मान लीजिए कि अगर आप कैप लगा के आठ पेज लिखते हैं तो बिना कैप लगाए आप दस पेज भी लिख सकते हैं, क्योंकि कैप का जो वजन होता है वो हमारे हाथों पर डायरेक्ट पड़ता है। तो इसीलिए आपको अपने जो पेन का कैप होता है उसको साइड रख देना है और बिना कैप लगाए आपको पेन से लिखना है, क्योंकि आपको क्या करना है, आपको अपने हाथों को दर्द होने वाले जो चीज़ें होती हैं उनसे बचना है। क्योंकि अगर आपका हाथ दर्द नहीं करेगा तभी आप फास्ट लिख पाएंगे, अगर आपका हाथ दर्द करने लगेगा तो आप फास्ट नहीं लिख पाएंगे। इस बात को आपको ध्यान रखना चाहिए। चौथा पॉइंट है दोस्तों, शब्दों के बीच ऊंची दूरी रखें। दोस्तों देखिए, जो भी आप शब्द लिख रहे हैं उन शब्दों के बीच में आपकी एक ऊंची दूरी होनी चाहिए, यानी कि शब्द ना तो ज़्यादा पास पास होना चाहिए और ना ही ज़्यादा दूर दूर होना चाहिए। अगर आपके शब्द ज़्यादा पास पास होंगे तो भी दिक्कत होगा और अगर ज़्यादा दूर दूर होंगे तो भी आपको दिक्कत होगा। इसीलिए दोनों स्थितियों में आपको ध्यान देना है कि आपके जो शब्द आप लिख रहे हैं उन शब्दों के बीच में एक बराबर दूरी होनी चाहिए, ऊंची दूरी होनी चाहिए। इससे क्या होगा कि आपकी लिखावट भी देखने में अच्छी लगेगी और जब आप लिखेंगे तो आपके लिखते समय भी आपका जो समय है वो बचेगा और आप फास्ट लिख पाएंगे। पांचवा पॉइंट है दोस्तों, कुछ देर हाथों को आराम दीजिए। दोस्तों देखिए, लिखते लिखते अगर आपका हाथ दर्द करने लगे तो ऐसे में आप क्या कीजिए कि एक मिनट के लिए आप लिखना बंद कर दीजिए और एक मिनट आप अपने हाथों को थोड़ा आराम दे दीजिए। इससे क्या होगा कि जब आप एक मिनट आराम करने के बाद फिर से लिखना शुरू करेंगे तो आपकी जो राइटिंग है वो भी अच्छी हो जाएगी और लिखने का स्पीड भी आपका बढ़ जाएगा। दोस्तों आपने ध्यान दिया होगा कि जब आपका हाथ दर्द करने लगता है और उस स्थिति में आप लिखते रहते हैं लिखते रहते हैं तो इससे क्या होता है कि हाथ दर्द कर रहा है और आप लिख रहे हैं तो आपकी राइटिंग जो है बहुत बेकार होने लगती है। तो ऐसे में दोस्तों आपको अपने हाथों को एक मिनट के लिए आराम देना है, थोड़ा सा स्क्रैचिंग कर लेना है, हाथों को थोड़ा सा हिला लेना है उसके बाद से आपको लिखना प्रारंभ करना है, क्योंकि आपको केवल स्पीड नहीं देखना है, आपको अपनी राइटिंग को भी देखना है। मान लीजिए बहुत फास्ट लिख रहे हैं लेकिन आपकी राइटिंग बहुत बेकार है, तो ऐसे में दोस्तों कोई फायदा नहीं होगा फास्ट लिखने का। तो इसीलिए आपको ध्यान देना है कि आपको जो है अगर आपका हाथ दर्द करने लगे तो एक मिनट के लिए आराम करना है, क्योंकि आपको राइटिंग पर भी ध्यान देना है। मेन आपका राइटिंग है, फास्ट तो लिखना ही है लेकिन साथ साथ आपको राइटिंग पर भी ध्यान देना है। तो इसीलिए जब आपका हाथ दर्द करने लगे तो कुछ मिनट के लिए यानी एक मिनट के लिए आराम करिए, फिर उसके बाद लिखना प्रारंभ कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपका अगला पॉइंट है कि शब्दों के ऊपर जो लाइनिंग होती है सीधा रखिए। दोस्तों देखिए अगर आपको फास्ट लिखना है तो ये ट्रिक आपको बहुत काम देगा। आपके जो शब्द है उसके ऊपर की जो लाइनिंग खींची हुई है उसको सीधा खींचिए। जैसे मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ उसको ध्यान से देखिएगा। जैसे मान लीजिए कि ये जो शब्द खींचा, देखिए ये जो शब्द लिखा गया है यहाँ पे दोस्तों ऊपर की जो लाइनिंग इसके खींची गई है, ऊपर की जो लाइनिंग खींचा गया है, ये जो ऊपर की लाइनिंग खींचा गया है, तो ऊपर की लाइनिंग अगर आप सीधा खींचेंगे, ऊपर की जो लाइनिंग है अगर आप सीधा खींचेंगे तो इससे क्या होगा कि आप जितना फास्ट लिखना चाहे उतना फास्ट आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आपके शब्द थोड़ा इधर उधर भी होंगे लेकिन ऊपर की लाइनिंग जो है, अगर ऊपर की लाइनिंग सही रहेगी तो आपकी राइटिंग जो है अच्छी रहेगी और आपकी लिखावट भी अच्छी रहेगी। सातवां पॉइंट है दोस्तों, जैसे लिखते हैं वैसे ही लिखिए, लिखावट बदलने की कोशिश ना करें। दोस्तों देखिए जिस तरीके से आप लिखते हैं, आपकी जो स्टाइल है लिखने का, यानी आपकी जो हैंड राइटिंग स्किल है उसको आपको चेंज नहीं करना है, उसको बदलना नहीं है। आप किसी का देखा देखी आप बदलने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप बदलने की कोशिश करेंगे या बदल कर लिखेंगे, नकल करेंगे, तो इससे आपकी राइटिंग खराब हो जाएगी और आपका पूरा पेपर खराब हो जाएगा। तो जिस तरीके से आप लिखते हैं उसी तरीके से लिखिए, बदलने की कोशिश मत कीजिएगा। तो दोस्तों ये सात पॉइंट मैं आपको बता दी, इन सात पॉइंटों को फॉलो कीजिए और आप परीक्षा में अच्छे तरीके से लिखिए। और एक बात का ध्यान रखिएगा, परीक्षा में केवल आपको फास्ट नहीं लिखना है, फास्ट लिखने के साथ साथ आपको अपने राइटिंग के ऊपर भी ध्यान देना है, क्योंकि अगर आपकी राइटिंग अच्छी नहीं रहेगी तो आप कितना भी फास्ट लिख लेंगे आपको नंबर नहीं मिलेगा। तो मेन आपका राइटिंग होना चाहिए और उसके साथ साथ आपको फास्ट भी लिखना है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।